हलो स्टूडेंट में शिवारी सोलन आपका वेलकम करते हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल ससी बलट पर तो जैसे कि आप सभी बच्छों को पता है कि जीडी का नॉटिफिकेशन आउट हो चुका है तो आप सभी बच्छें लगके तयारी शुरू कर दो जीडी में क्या नॉटिफिकेशन आ चुका है जिसका अगर मैं समिशन की बात करूं ऑनलाइन एप्रिकेशन की तो वो रहेगी 24-11-2023 से लेके 31-12-2023 तक और जो लास्ट टाइम है आपकी पेमेंट की ठीके ऑनलाइन एप्रिकेशन को लेकर वो है आपकी 31-12-2023 रात 11 बजे तक और 24 यारी कि 1 जनवरी 2024 आपकी लास्ट पेमेंट की ओनलाइन पेमेंट की डेट रहेगी अगर हम बात करें यहां पर की डेट्स ओव विंडो पॉर अप्लिकेशन फॉर्म करेक्शन यारी कि अगर आपको उसमें कुछ भी करेक्शन करनी है तो उसके लिए कॉन सा टाइम होगा कब आप करेक्शन उसमें कर सकते हो तो चार एक से लेके 6 एक 2024 आप उसमें जो भी करेक्शन हैं वो कर सकते हो और जो एक्जाम होगा जो आपका एक्जाम होगा वो आपके एक्जाम होगा फाब और मार्च 2024 यारी कि परवरी और मार्च 2024 में आपके जीडी का एक्जाम होगा तो यारी कि आपके past time बहुत कम है, number end है, December, January, दो महीने बचे हैं इस तयारी के लिए अगर हम बात करें इसके अंदर बचो कि किस किस चीज की requirement है, ये exams कितने languages में कराया जाएगा तो ये आपके 13 reasonable languages में कराया जाएगा, जो आपका exam computer based होगा, वो 13 reasonable languages में कराया जाएगा इसके अंदर आपका physical standard test भी होगा, physical efficiency test भी होगा, और उसके साथ साथ आपका medical भी रहेगा, अगर हम बात करें इस exam के अंदर देखो, और क्या point है, जो हमें जानना है इस form को fill करने से पहले, देखो, बहुत सारे ऐसे वच्छी होते हैं, जिनको problem आती है कि किस तरह से हम इसक इसके लिए कुछ नहीं करना आपको, आप इस site पर जाओगे, ssc.nic.in पर, तो यहां पर जाकर आपको इस form मिल जाएगा, अगर मैं बात करूँ, pay scale की gd के लिए pay scale क्या रहेगा, तो इसका जो pay scale रहेगा, 21,700 से लेके 69,100 यह इसका pay scale है, और इसकी जो vacancies रहेंगी, देखो, तो क्या है, अलग-लग है, male और female, दोनों के लिए अलग-लग vacancy है, bsf, cisf, crpf, अगर मैं bsf की बात करूँ, for st student, जो st से belong करते हैं, जो बच्चे, उनकी जो vacancy है, वो 735 है, ठीक है, male में, और उसी के लिए, अगर मैं female में बात करूँ, तो केवल 138 है, ठीक है, same cisf की मैं ब female के लिए, जो vacancy है, वो केवल 164 है, same st के लिए है, 467, obc के लिए 1028, तो यह आपकी, जो जिस category में है, जो sc में है, वो sc में देख सकता है, केवल 735 है, st वाला 467 है, तो यह category वाइस आपकी बता र क्यायained कि, bsf में कितनी vacancy है, male की और female की, same cisf में कितनी है, crpf में कितनी है SSB में कितनी है ITBF में कितनी है तो टोटल नंबर वकेंसी स्टी की 3334 है अगर मैं स्टी की बात करूं 2354 है तो यह आपकी टोटल वकेंसी जो आ रहे हैं वो 26146 वकेंसी है टोटल जो आपकी जीडी के लिए निकाली हुई है चीक है चलेगा निक्स आते हैं अगर हम पॉइंट पर कि और कौन सा पॉइंट है जो हमें जानना है यह जितनी भी वकेंसी है यह सब टेंटेटिव है ठीक है इस चीज को आपको ध्यान रखना है और कौन सा पॉइंट है जो हमें जानना बहुत जरूरी है जब हम फिल करने वाले हैं जीडी का तो वह पॉइंट है हमारी एज limit कितनी age हमें चाहिए form को fill करने के लिए तो आपकी age होनी चाहिए 18 से 13 यानि की as on 1-1-2024 यानि की एक जन्वरी 2014 के according आपकी जो age होनी चाहिए वो 18 से 23 होनी चाहिए उसके लिए आगे लिख भी रखा है point कि candidate should not have इसके बात करें, उससे पहले नहीं और इसके बाद होना चाईए उसका जन्म और नाहीं इसके बात होना चाहिए, उसी के ऐत्वार्डिय अठ्थारा से तही साल आपकी उम्र बैटती है इस फॉर्म को फिल करने के लिए और यह जो देड़ितु देखी जाएगी, वो एक जन् 24 के कॉर्डिंग केल्कुलेट की जाएगी चिक है अब आते है नेक्स्ट देखो जब हम ऐसा भी होता है कि हमारी एस थोड़ी सी जादा है लेकिन अगर हम स्थी एस्थी या बिलॉंग करते तो कुछ हमी एस का रिलेक्शेशन मिलता है तो वो जीडी में भी आपको मिलेगा कि किस उसके लिए है तो उसको देखेंगे एस्थी और एस्थी के लिए आपका फाइव यर्स का है और ओबीसी के लिए आप अच्छे देख सकते हो और एक सर्विसमान की त्री यर्स की दे रखी है तो उसी तरह से अगर हम विक्टम्स किल्ड इन दी एट नाइंटीन यह आपका रिए रिलेक्षेशन है अगर आपकी जादा है तो अगर आप इन कैटेगरी में हो तो आपको इस में क्या मिल जाएगा एज में छूट मिल जाएगी आपको इस फॉर्म को भढ़ने के लिए ठीक है चलो नेक्स आते हैं अगर हम बात करें आपकी हैं कि और कौन-कौन से पॉइंट समें इस फॉर्म को फिल करने के लिए जरूरी है जानना जरूरी है तो वह कौन-कौन से पॉइंट है हमने क्वालिफिकेशन की बात करें तो क्वालिफिकेशन क्या चाहिए आपकी 10th class examination from a recognized board और university किसी बात करें यानि कि matriculation आपका complete होना चाहिए 10th pass होने चाहिए आप बचे चलेगा next आपते हैं अगर हम बात करें और कौन से पॉइंट है incentive to NCC certificate holders जिन लोगों के पास NCC का certificate है तो उनको क्या plus point रहेगा उनके लिए क्या छूट रहे कि उनको क्या एक plus point रहेगा कि वो gdk firm को जो भरेंगे उनको क्या plus point मिलेगा वो यह है कि अगर आपके पास NCC का C certificate है तो आपके 5% maximum marks of the examination B है तो केवल 3% और A है तो केवल 2% यह NCC वाले बच्चों के लिए incentive के रूप में मिलेगा जिनके पास यह certificate होंगे A, B और C A वाले के लिए 2%, B वालों के 3% और C वालों के लिए 5% यह benefit रहेगा NCC वालों के लिए bonus marks कह सकते हो आप इनको कि bonus के रूप में उनको इस तरह के bonus marks मिलेंगे चलेगा next आते हैं और कौन से points हैं जो हमें इस form को fill करने के लिए जानना बहुत जरूरी है last date or time submission की मैंने बता दि ठीक है last date जो है आपके form को submit करने की 31-12-2023 है फीस क्या रहेगी इस form को fill करने की भरने की क्या फीस रहेगी तो आपको ध्यान डखना है इसकी जो फीस है किवल 100 रुपे है 100 रुपीज है आपको fill करने लेकिन लेकिन क्या अगर आप women है ज्यानी की और SC, ST से belong करते या फिर ex- service man है तो फिर आप free में आप इस form को fill करेंगे क्योंकि आपको कोई free pay नहीं करने ठीक है तो बाकी सबको 100 रुपीज करनी है लेकिन अगर कोई लड़की है या फिमेल है या पर कोई व्यक्ति विलॉंग करता है SC, ST, ex-service man है तो वो लोग free में इस form को fill कर सकते उनके लिए कोई पीस नहीं है ठीक है कोई भी 100 रुपीज देनी कि उनको जरूरत बिल्कुल भी नहीं है और वही online payment होगा आपका ठीक है उसके लिए आप UPI net banking जो भी आप यूज करते हो mastercard, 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 credit, debit card जो भी आप यूज करते हो उससे आप payment को कर सकते हो चलिए नेक्स्ट आपते हैं payment जो fees जो pay की जाएगी ठीक है वो 1-1-2024 राद 11 बजे तक रहेगा ठीक है और बाकी अगर हम बात करें यहाँ पर कोई और option नहीं है fees payment का सिर्फ online mode है offline कोई mode नहीं है ठीक है सिर्फ online ही आप fees को pay कर सकते हो चलिए नेक्स्ट आपते हैं और क्या point है जो हमें इस form को fill करने के लिए जरूरी है जानना किस point को और जरूरी है जानना तो देखेंगे आगे देखो बच्चो बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनके माई में डाउट आतम फॉर्म पर भरते हैं तो हमें कहां जाना पड़ेगा exam देने के लिए तो exam centers भी आपको दे रखें कहां कहां पर आपको exam कराया जाएगा तो यह center with codes है जैसे भागलपूर का जो code है वो 3201 है दर्मंगा का जो code है वो 3202 है तो यह centers with codes दे रखें हैं ठीके center के अगर बात करें तो भिहार और उतरप्रदेश आ जाएगा इस्टन की बात करें नमान निकोबार जारकन उडिशा सिक्किन विस्ट विंग ओल आ जाएगा तो यह सारे आपके अगर मैं CR की बात करू रिजनल डारेक्टर स्टाप की बात करू तो किस-किस जगे पे आप जो फर्म भरेंगे जो एक्जाम का सेंटर होगा यह सारे वो सेंटर्स दे रखे हैं विद कोड सेंटर कोड के साथ तो यह सब आप कोड से एक बार चेक कर लेना कि पूरा नॉटिफिकेशन आपको से बुलेट के टेलिग्राम चैनल पर आपको इसकी पीडिएप मिल जो मैं चीज़ें आपको समझा रही हूं उसको समझ लो फिर उस नॉटिफिकेशन को आप वहां से डाउनलोड भी कर सकते हो अगर हम बात करें इस से अलग और क्या पॉइंट्स है जो हमें फॉर्म को फिल करते हुए जानने की बहुत जरूरत है अब आते हैं स्कीम ओफ इ करेंगे ऑनलाइन जो हमारा पेपर होगा उसमें क्या क्या आएगा कौन कौन से सब्जेक्ट आएंगे कितने माक्स कि आएंगे कितने कोश्टन साइंगे जीडी के एक्जाम के अंदर वो जानने के हमें बहुत ज़्यादा जरूरत है तो जीडी के अंदर अगर मैं बात एक आपका जर्णल इंटेलिजेंस और रीजनिंग जिसको बोलते हैं दूसरा आपका जीके एंड जीए ठीक है जर्णल नॉलिज और उसके साथ का जीए जानी कि जर्णल अवियर्नेस थर्ड पार्ट आपका आपका मैतमेटिक्स है और फोन आपका हिंदी एंड दोनों मेंसे एक है तो जो भी आप लेना चाहें अगर बात करें सभी सब्जेक्स की सब्सक्राइब के 20 ट्वेंटी कोशन्स हैं रीजनिंग के 20 कोशन्स रहेंगे जीके के 20 कोशन्स रहेंगे इंग्लिश और यहां पर पढ़ सकते हो कि हर कोशन आपका दो मार्क्स लेकर आ लिए चाहर सब्जेक्ट कोशन्स वही चीज़ ऊपर लिखी हुई है कि और इसके लिए हमें कितना मिलेगा हम कितना थाइम हमें दिया जाएगा एक्जाइम के लिए तो आपको 60 मिनट्स मिलेंगे यानिकि आपको 80 कोशन को 60 मिनट में करना है यानिकि एक घंड़ आपको 80 कोशन करने हैं एक्जाम में चलिगा नेक्स आते हैं यह जो आपके एक्जाम होगा अब्जेक्टिम मुल्टिपल च्वाइस कोशन रहेंगे टाइप के और यह किन-किन लांग्वेजस में कराए जाएंगे जो हमने पढ़ा था उपर वही लांग्वेजस नीचे द तो उनके मैं में डाउट आता है किया हम तुक्ले लगा लिए क्या हम कर सकते हैं इससारे शार चाहरा झाल अजिसा नहीं आता है अगर नहीं आता है लगा दिया तो जो तो वह ही तो भी गलत नहीं हो आपकी चो negative marking रहेगी बचो वो 0.25 marks की रहेगी for each wrong answer ठीक है ये आपको जब गलत answer कर रहे होंगे यानि कि जिस पे तुक्का लगा रहे होंगे उसको लगाते हुए आपको थोड़ा सा mind में ये चीज रखनी है कि यहाँ पर negative marking भी है 0.25 marks की negative marking भी है ठीक है तो इस चीज को आप को थोड़ा सा ध्यान में रखना है चलेगा नेक्स आते हैं और कौन से points है जो हमें जानना जरूरी है मैंने payment के लिए आपको वदा दिया 100 rupees है आपके form को फिल करनेगा पोशन्स 10th level के होंगे आपके ठीक है सिंपल से अब आते स्लेबस क्या क्या स्लेबस रहेगा आपके रीजनिंग का ठीक है तो यह सारे चीज़े दे रखी है आपको रीजनिंग में similarities की बात करें विजुलाइजेशन रहेगा orientation विजुल मेमोरी डिस्क्रमिनेशन आप्जर्वेशन रिलेशन्शिप यह पूरा डिटेल में आपका रीजनिंग का स्लेबस है जो डो टॉपिक्स आपके रीजनिंग में जीडी में पूछे जाएंगे ठीक है और अगर मैं स्पोर्ट और साइन्टिफिक रिसर्च यह सब आपके जीके और जीए का पार्ट रहेगा इससे रिलेटेट कोशन्स आपके जीडी में पूछे जाएंगे अगर मैं जीए और जर्नल नॉलिज़ की बात करूं या पर जर्नल अवेर्नेस की बात करूं एलिमेंटरी मैथमेटिक्स की मैं बात करूं तो इसके अंदर क्या क्या रहेगा आपका सिंपल नंबर सिस्टम रहेगा ओल नंबर की बात करें डेसिमल की बात करें फ्रेक्शन्स की बात करें और रिलेशन्शिप बिट्वीन नंबर्स रहेगा आपका कोर्स में चिके mathematics का syllabus है English और हिंदी की बात करें तो English और हिंदी का जो syllabus है बचो बेसिक सा बेसिक चीजे पूछी जाएंगी आपकी तेंट लेवल की होती है ठीक है बेसिक सी चीजे आएंगी आपका comprehension वुट बी टेस्ट बेसिक चीजे चेक की जाएंगी कि आपको बेसिक चीजे आती हैं या फिर नहीं बहुत 10th level की English रहेगी बहुत ज़्यादा hard नहीं रहेगी आपकी और English की classes आपकी regular चलेंगे ऐसे सी बॉलट पे मैं ही आपको English की classes दूँगे ऐसे सी बॉलट पे तो वह आपका जरूर रहेगा इसके अंदर अब क्या physical efficiency test में क्या होगा क्या clear करना होगा कितनी रेस रहेगी कितने लिमिट के लिए दी जाएगी मतब किलो कितना किलोमेटर आपको दोड़ना है कितने मिनट में तो वह पूरा detail में male और female दोनों के लिए अलग लग दे रखा है पांच किलोमेटर 1.6 किलोमेटर 1.6 किलोमेटर कितने मिनट में और 800 किलोमेटर कितने मिनट में यह पूरा detail में आपको मेल का अलग है और यह दोनों का अलग-लग है यह दिहार डखना थेके दोनों इसके अंदर भी कुछ relaxation है इसमें भी हाइट में भी relaxation है लेकिन उसके लिए भी कुछ category में हो तो तो मेल के लिए केवल 162 चाहिए वैसे तो मेल के लिए कितनी चाहिए 170 लेकिन अगर आप स्थी से बिलांग करते हो तो केवल 162 चाहिए ठीक है और फिमेल के लिए केवल 150 चाहिए वैसे फिमेल के लिए 157 चाहिए ठीक है तो यह एक डिफरेंस आजाएगा और अगर आप North East के student हो ठीक है तो केवल 157 और 147 क्योंकि जहा सब्सक्राइब करें तो उनके लिए केवल 160 चाहिए और 147 और अगर आप डोग्राज से हो या यूटी जैन के हिमाचल परदेश असाम से हो तो वहां पर मेल केवल 165 और फिमेल की 155 ठीक है तो यह हर स्टेट के अलग लग तरीके से रिलक्षेशन दे रखा है क्योंकि सभी स्टेट्स की हाइट वहां के लोगों की हाइट उनी की जैसी होती है तो उसी के कोर्डिंग यहां पर रिलक्षेशन भी दे रखा है चीक है चलो नेक्स चाहिए और क्या पॉइंट है हमें जो इसमें जानने की बहुत जरूरत है पॉर्म को फिल करने के लिए यहां पे जिस्ड की बात करें mail candidate शुड़ा following standard of common wonder commute और एक्स पेंडिट की बात करेंıntी और minimum की बात करें 5 centimeter पिर और इसमें भी आपको relaxation मिलेंगा वही प्ते के समक्री था से है कुछ particular states की बात करेंगए वेट का भी रहेगा इसके अंदर तो यह सब आपका physical का point है जो अभी जरूरी नहीं है form को fill करने के लिए जब physical होगा उस time पे यह सारी चीज़े चेक की जाएगे so आप बिल्कुल भी देरी ना करें time बहुत कम है form आपका आही जाएगा ठीक है और आपको बिल्कुल भी late नहीं करना है तयारी बहुत जल्दी से शुरू करने है फाब और मार्च में exam है और आपके पास दो महीने बचे है complete एक December और दूसरा January क्योंकि फाब और मार्च में जब exam होगा तो already आप pressure में होंगे तो इसलिए दो महीने हैं लखके तयारी शुरू कर दो almost आप ये लगा लो आपके पास साथ दिन है ठीक है और साथ दिन में आपको लखके तयारी करनी है so classes आपके start हो रही है ऐसे सी bullet पे GD की English की class daily basis पे morning में रहेगी 11 बजे आप सभी बचे जरूर class को लेंगे जिसके अंदर मैं आपको सब तयाप के questions कराऊंगी जो आपके GD exams में पूछे गए है और जिस तरह के questions आपके exam में आएंगे उससलिए को मैं आपको एक-एक आपको 11 बजे की class में कराऊंगी तो जो भी बच्चा GD की तयारी करना आप चाहता है वो सब बच्चे जरू चुड़े ठीक है तो थांक यू स्टूडेंट फॉर दे सेशन बाकी class जरू ले मंडे से class start हो रही है आपकी GD की 11 बजे और आप सब बच्चे जरू class को ले